प्यारे दोस्तों, ULTIMATE GYAN में आपका हार्दिक स्वागत है। जय माता दी। दोस्तों, सिद्ध नहीं हो पा रहे हैं मंत्र, क्या आपके दिमाग में इस प्रकार के भाव तो नहीं आ रहे हैं? यदि हाँ, तो इस प्रकार के भावों को तुरंत अपने दिमाग से निकाल दें, क्योंकि मंत्र सिद्धि में भ्रम का, संशय का, नकारात्मक भावों का कोई भी स्थान नहीं है। आपका पूर्ण विश्वास ही मंत्र सिद्धि को अग्रसर करता है और उसे पूर्ण करने में उसे पूरा लाभ प्राप्त करवाता है। और यदि आपका विश्वास डगमगा जाता है तो दोस्तों समझ लेना आपके मंत्र सिद्धि में बाधा आनी शुरू हो गई है। तो आपको सर्वप्रथम अपना पूर्ण विश्वास बनाए रखना है। दोस्तों, आप किसी बड़े से बड़े सिद्ध स्थान पर चले जाएं जहां पर लाखों लोग आते हैं, मन्नत मांगते हैं और उनकी मुरादें भी पूरी हुआ करती हैं। आप वहां जाकर देखिए तो आपको पता चलेगा कि उन लोगों के ही कार्य पूर्ण होते हैं जिनका उस स्थान में पूर्ण विश्वास है, और वहाँ के रहने वाले संत या महंत द्वारा भी यही बताया जाएगा कि यदि आप अपनी मुराद लेकर इस स्थान पर आते हैं और आपका इस स्थान के प्रति पूर्ण विश्वास है तो आपका कार्य अवश्य सिद्ध होगा। तो दोस्तों, हमने जो आपको एक बात बताई कि आपने अपना विश्वास पूर्ण कायम रखना है, और दूसरी बात हम आपको बताने जा रहे हैं कि किसी भी प्रकार का आप अपने ऊपर बोझ या दबाव तो महसूस नहीं कर रहे हैं। क्या आपने सिर्फ यही तो नहीं सोच लिया है कि भाई हमने कार्य ले तो लिया है, अब 41 दिन तक इसे निभाएंगे और होगा तो देखा जाएगा और नहीं होगा तो भी देखा जाएगा। दोस्तों, इस प्रकार की बातों से मंत्र सिद्ध नहीं होंगे।
आपके ऊपर कोई भी तनाव है, डिप्रेशन है या चिंता है तो आपका मन कभी भी एकाग्र नहीं हो सकता। और जब तक आपका मन एकाग्र नहीं होगा तब तक mantra sidhhi में आपको सफलता प्राप्त नहीं होगी। तो दोस्तों, यदि आप चिंता या तनावग्रस्त रहते भी हैं तो आप ULTIMATE GYAN में कैसे मिले तनाव से मुक्ति, जानिए सरल उपाय। इस एपिसोड की खोज कीजिए और आप दो चार दिन का अभ्यास कीजिए, आप तनाव से मुक्त होने लगेंगे और आपका मन एकाग्र होने लगेगा। दोस्तों, इस प्रकार आपके मन के एकाग्र होने से आपके मंत्र शीघ्र ही सिद्ध होने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार की दो बातें हमने आपको बताई कि एक, तनाव में नहीं रहना है, एकाग्रचित्त होकर के ध्यान करना है और पूर्ण श्रद्धा और विश्वास करना है, तब आपको अपनी mantra sidhhi से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों, कैसा लगता है आपको अपना यह प्रोग्राम? यदि आपको पसंद आता है तो आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।